नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। बिहार में इन दिनों लगातार पुल गिर रहे हैं। पुल नहीं हो गया है जैसे भ्रष्टाचार करने का कोई जरिया हो गया है। देखिए, आए दिन बिहार में अलग-अलग जगहों पर पुल गिरता है और आप खबर देखकर तो काफी मायूस हो जाते हैं। लेकिन आपको बता दें कि एक और मायूसी वाली खबर आई है, जहां बिहार में एक और पुल जो भागलपुर और खगड़िया को जोड़ती है, अगवानी पुल, वो जल समाधि ले लिया। आपको बता दें कि पुल धाराशाही हो गई है। हम आपको ये तस्वीर दिखा रहे हैं जहां साफ भ्रष्टाचार किस तरीके से बिहार में चरम सीमा पर है, ये हम आपको उसकी एक तस्वीर दिखा रहे हैं। बता दें कि ये जो पुल गिरा है वो भागलपुर और खगड़िया को जोड़ने वाली अगवानी पुल है, जो एक बार फिर भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ चुकी है। अगवानी पुल के गिरने के बाद जदयू के एक विधायक है जिनका नाम है संजीव कुमार, उन्होंने अपने Facebook पर एक पोस्ट किया है। एक पोस्ट में उन्होंने लिखा है कि अगवानी सुल्तानगंज में गंगा पे निर्माणाधीन पुल फिर तीसरी बार गिरा, पूरा सिस्टम भ्रष्टाचार में लिप्त है। मैं लगातार बोल रहा था कि फिर गिरेगा, लेकिन आज तक किसी पे कोई कार्रवाई नहीं हुई, ना अधिकारी पे, ना एसपी सिंगला कंपनी पे, ना रोडिक कंसल्टेंसी पे। नीतीश कुमार को भी टैग किया है और साथ ही नितिन गडकरी को भी संजीव कुमार ने अपने Facebook में जो पोस्ट किया है उसमें टैग किया है। पुल जो है तीसरी बार गिरा है, जिसको लेकर अब जदयू के विधायक ने भी Facebook पे पोस्ट किया है। उन्होंने कहा है कि वो पहले ही कह रहे थे कि ये पुल फिर से गिरेगा, लेकिन किसी ने सुनी नहीं, ना ही किसी ने कार्रवाई। बता दें कि आज सुबह सुबह निर्माणाधीन अगवानी पुल के पिछले साल गिरे सुपर स्ट्रक्चर का बचा हुआ हिस्सा गंगा नदी में समा गया। आपको बता दें कि ये पुल जो है वो तीसरी बार गिरा है। साफ जाहिर होता है कि बिहार में किस तरह की मजबूती से पुलों का आधारशिला रखा जा रहा है। वहीं पुल के साथ साथ बिहार सरकार की गुणवत्ता पर सवाल खड़े हो। इसको सुल्तानगंज की ओर से पाया नंबर पांच जो है वो सुपर स्ट्रक्चर गिरा था। उसके बाद 4 जून 2023 को खगड़िया की ओर से पाया 10, 11 और 12 से सुपर स्ट्रक्चर गिरा था। पिलर नंबर 9 जो है वो लोहे का एंगल और सुपर स्ट्रक्चर पानी में जल समाधि ले लिया। बता दें कि इस पुल की आधारशिला 23 फरवरी 2014 को खगड़िया जिले के परबत्ता में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने रखी थी और 15 को इसका कार्य जो है वो प्रारंभ किया गया था। ऐसे में करीब 11 साल बाद भी ये पुल नहीं बन सका। इस पुल की लागत करीब एक हज़ार सात सौ दस करोड़ रुपए है। ये पुल करीब तीन दशमलव एक छह जीरो किलोमीटर लंबाई में बन रहा है। इसमें खगड़िया की ओर से करीब 16 किलोमीटर और सुल्तानगंज की ओर से करीब 4 किलोमीटर लंबाई में अप्रोच रोड भी बन रहा है। ऐसे में अप्रोच सहित पुल की लंबाई करीब तेईस दशमलव एक किलोमीटर है। देखिए, बिहार में लगातार पुल गिरने का सिलसिला जारी है और एक और पुल जो भागलपुर से खगड़िया को जोड़ती है अगवानी पुल, वो आज गिर गई। आज सुबह सुबह पहली बार ये पुल नहीं गिरा है। आपको बता दें कि आज ये तीसरी बार जो है पुल का पिलर गिरा है। इससे पहले भी दो बार इस पुल का पिलर गिर चुका है और हालांकि इस पुल का जो निर्माण कार्य है वो 2015 से ही चल रहा है, लेकिन अभी तक इस पुल का निर्माण हो नहीं पाया है। फिलहाल के इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहें News4Nation.